जे आज के इस वीडियो में मैं जूनियो काड की अनपैकंग करने वाला हूं, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के पैकेजिंग में आपको ये काड रेसीव होगा अगर आप इस काड को अपलाई करते हैं तो guys इस card को apply करना बहुत easy है आपको link मिल जाएगा नीचे description में आप simply जाकर download करके apply कर सकते हैं basics जो आप registration करते हैं बाकी के wallets में या फिर easy आप मतलब register कर लेगा आप simply जो नीचे link से download कर सकते हैं कुछ इस तरीकी का आपको जो packaging के साथ ये card आपको deliver हो जागा ये free में आपको card मलता है only 1 रुपे pay करना पड़ता है इस card का तो मैं इसको simply जो open करके आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर आपको क्या क्या चीज़े देखने को मिल जाएगी card के अंदर और benefits बता देता हूँ आपको इस card के अंदर जो benefits देखने को मिलते है basic से आपका जो अगर आप UPI से पैसे add करते हैं इस card के अंदर तो आपको जो इसके अंदर 2% का cashback मिलता है जो कि आपके card के limit 10,000 रुपे होती है जिसके अंदर junior की branding है तो इसको simply आपको यहां पर चिपका हुआ होता है simply आपको ऊपर की तरफ करना है यहां पर लिखा हुआ do not save what is left after कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है जब आप इसको open करते तो इसके अंदर एक और आपको जो छोटा सा envelope मिल जाता है जिसमें आपको यह card रखा हुआ मिल जाता है जिसका color combination काफी अच्छा है इसमें जूनियो की branding आपको देखने को मिल जाती है देख सकते हैं card का look को चीज तरीकी का जो plastic material है वो भी काफी सही है इस card का मतलब एक रुपे में मिलता है काफी सही card है आप देख सकते हैं RBL की branding के साथ आपको यह card मिल जाता है क्योंकि काफी सही card है मतलब बस इसमें जो limit है वो 10,000 रुपे की है अगर ज्यादा होती तो ज्यादा बैटर रहता आप इससे काफी अच्छी earning कर पाते है यहाँ पर corner side पर जैटा की branding है जो इसका payment जो page खुलता है उसमें जैटा ही लिखा हुआ था मतलब जो भी payment होता वो जैटा के थ्रूई होता होगा माइट भी तो कुछ इस तरीके का आपको यह card देखने को मिल जाता है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक चैनल को subscribe कर सकते हैं इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए और अब हमारे चैनल को एक वाच चेक भी कर सकते हैं जब तक के लिए bye bye and data मिलत किसी और इसी तरीके